आज ममता दीदी ने किया है मोदी जी के बारे में, और जिस तरह का भद्दा शब्द और सड़क छाप शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया है, साफ दर्शाता है कि कितनी बौखलाई हुई, कितनी सकपकाई हुई हैं mamata banerjee। आप सोचिए, कुछ ना कुछ तो राजनीतिक मर्यादा होती है ना, कुछ तो शिष्टाचार होता है जिसे बरकरार रखना चाहिए। आज उन्होंने वैसे सारी हदें पार कर दी हैं। वैसे तो विपक्ष रोजाना मोदी जी को कोसने से बाज नहीं आता, लेकिन आज mamata banerjee ने जिस शब्दावली का इस्तेमाल किया है और जिस भद्दे ढंग से प्रधानमंत्री जी के बारे में बहुत ही घिनौनी जबान इस्तेमाल की है, वाकई में ना सिर्फ अशोभनीय है, नाकाबिले बर्दाश्त है। मुझे लगता है वो पूरी तरह से बौखलाई हुई हैं और राजनीतिक खौफ से वो सकपकाई हुई हैं और इसके चलते उन्होंने अपना सारा गुस्सा निकाला है। और जो उनकी अपनी असलियत है, जिस तरह से वो सोचती हैं, जिस तरह से उनकी भाषा है जिसका वो प्रयोग करती हैं, वो सामने आ रही है कि कितनी अशिष्ट तरीके से, अभद्र तरीके से उनकी सोच है और उनकी भाषा है। और सोचने वाली बात है, ये एक महिला मुख्यमंत्री की जबान है।